शाम को तुम्हारे प्रिंसिपल का फोन आया था तुम भी बिलकुल अपने दादा की तरह हो मैंने अपने बच्पन में उन्हें देखा है वो सारी उम्र देश के हित में लड़ते रहे और उनकी वज़ा से हम कंगाल हो गए और अब सिर्फ ये घर रह गया लोगों की भलाई क सबसे ज़्यादा खलेगी है यार वो विन है और उसके साथ ही पैसे लेकर पॉलिटिकल वैली कर रहे चाहा है तंजु मुझे बता रहा था सबको बता दो कि रात में कौन आ रहा है यह तो अनीता है अरे अरे क्यों रही है इतनी रात को यहां क्या करें मुझे सबश नहीं ह सुरिया का भाई मुझे हर वक्षेड़ता रहता है बॉबी इसलिए मैं मरना चाहती हूँ हर वात मेरा पीछा करता है समझ नहीं हो तो मैं क्या करूँ और तुने पहले कि नहीं बता है पहले वो सिर्फ प्रपोस किया करता था मुझे और आज ता सब के सामने उसने मेरा पर पढ़ी रही उस दिन तुझे कुछ हो जाता तो पाकाले क्या ऐसे डड़ती रहेगी तो एक दिन मर जाएगी बता कहां पर रहा है यह बॉबी मैं उसको सब्सक्राइब कि वहां का सारा इंतिजाम हो गया ना अरे एक नंबर बॉस देख बबी तू बस शांती से खड़े रहे ना मैं बात करता हूं इसे फालतों का मेटर नहीं चाहिए यह देख जंडू लोग आ गए मातिन मेला गुमने आया है क्या हम लोग अनिता के बारे में बात करने आये ह हम लोगों के दुश्मनी आपस में है और जब वो तुझे पसंद नहीं करती है तो उसके पीछे क्यों पढ़ा है अनिता सीधी लड़की है बता रहा हूं तुझे उससे परेशान करना छोड़ दे तेरी बहन लगती है उसका बोडिगाड है तू चल निकल जाए यहां से उ मियां सिर्फ बात करने आया है एक किशोर देख तुझे समझाने आया है हमें जगणा नहीं करना यह जो हुआ उसके लिए सौरी है चल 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 देख क्या रहा है लेके जा इसको तेरे को एक बार बोला दाना हाथ नहीं उठाने का फिर क्यों उठाया लफणा बढ़ाना है देख बिना हाथ उठाय बात नहीं हो सकती थि क्या अचलो रपे कितना भी बोला समझता हिन है रगो जोड़ा मार साले गोर अपको कि रड़के चलेगा बोबी चाल चल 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 बोबी उधरे अकिलाल रहा है अरे चोड़ उसको चल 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 आप यह रोक ब immortal के है यह बोबी यार बॉबी यार बॉबी बसकर यार चलियांसे निकलते हैं मेरी बास सुन रहा है यार बॉबी चल चलिया एफोली सब देटी चलिया चलिया चलियाँ चुड़ी बॉबी च रूड़ी चछलियार चौड़ चाहँ है चौड़ चौड़ से चौड़ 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 सर गलती हमारे नियून की थी ए गोचो तुम मुझे बताएगा किसकी गलती है मैं सही कह रहा हूँ सर वो कई दिनों से हमारे कॉलेज की एक लड़की को परिशान कर रहा था सर वो लड़की सुसाइट करने वाली थी अगर ये बात थी तो कानून अपने हाथ में क्यों लिया तुम लोग पुली स्टेशन नहीं आ सकते थे जवानी का कुछ ज़ादा ही जोश चड़ाये क्या इस बार मैं तुमें सिर्फ वानिंग दे के छोड़ रहा हूँ दोबारा किया तो ऐसा डंडा डालूँगा कि जवानी का जोश ठंडा हो जाएगा सारी जिंदगी कुछ करने लाइक नहीं रोगे यूनियन के नाम पर गुंडा गर्दी बंद कर दो आप कंप्लेंट लिखिये सर क्या बोल रहा है बे कंप्लेंट लिखवाना है काहा है वो लड़की वो कोड के चकर लगाएगी दवाही देगी क्या बुला उसे जब बुला हमने उने क्यूं मार आप उनी से पूछिये ना सर वो लड़की तो यहां हरगेज नहीं आएगी और उन लोगों को आप कुछ नहीं कहेंगे इसलिए उनको सबक सिखाने का फैसला हम नहीं कर लिए बहुत जबान चल रही है कौन है तू और कौन हो तुम लोग स्टूडेंस स्टूडेंस तो क्या कर लोगे इसलिए हम पुलिस टेशन नहीं आ रहे थे सारी गलती उनकी और आप हमें सुना रहे हैं उनसे भटती है क्या सबर दाड़ाता है इसे हाथ क्यों लगा रहे हैं सर लेगल प्रोसीजर के साथ चलिया ना देख रहा है मुझे रूल सिखा रहा है डाल सब को अंदर ओके सर अब तो खुश है कहीं भी जाता है थोड़ी दिर चुट नहीं रह सकता अरे किसे से तो डर यार ये मार्टिन ये थारा ये सले कल्टी ये मार्टिन को ने रहे वो चोकरा मंतरी के ओला देख्या सुबा से कुछ खाया नहीं है सर और कल सब एर कॉलेज भी जाना है आरे तु बिलकुल भी टेंशन मतले मैं साब से बात करता है ना तू खाली दस हजर का जोल कर मैं तिरको सुबह तक छुड़वा देगा सर दस हजर मैं कहां से लाँगा तो सड अंदर जेल में माजा आ रहा है न बंदो बस करता हूँ वो तो अच्छा हुआ कि इंस्पेक्टर ने मामला ले देगे सुल्टा दिया दूजे क्या है अच्छी नहीं ना ही होगी हमने कुछ गलत नहीं किया है पर अब जो करने जा रहे है वो गलत है यह पनोती अचनक से कहां से आ गई और यह आखे हैं के बटान है देखकर नहीं चल सकती अभी तक तो राम नाम सत्य हो जाता हमारा अरे क्या सॉरी तुम्हारे सॉरी का मलन बना के लगाऊ एट छूमाँ मेरे पास फर्स्ट डिट के थे तेरा फर्स्ट ड्रग तेरे पास पईसा निकाल पैसे की क्या जरूरत है मैं ऐसे क्लीन करके बैंडेड लगा देती हूँ ए रहने देना क्या डॉक्टर है तू नहीं तो इतनी नौटंग के क्यों कर रही है पुरा भीजाहिल गया मैं तो बस बस से उतरी थी और फिर उसके बाद बस करना बेजे में दिमाग नहीं गया जो लोग बीच चडग में फोन पे बात करते हैं उने तो जेल में डाल देना चाहिए सॉरी भाईया यह बोल रही है अब अचार डालूं क्या तेरी सॉरी का है क्या हुआ तुम लोग भी इसकी तरह अंदे हो गय क्या एक्सिडेंट हो कि अधिक नहीं रहे रास्ता कट लिया इस बिल्ली ने रुक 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 अबे अध्लाइट की पुंगी बच गई यह एक्स्कूज मी अरे क्या एक्स्क्यूज मी इसका पैसा निकाल एक से गर दे ले और वाइक को न डीक करेगा हमारे घर पर को पैसे का पेड़ नहीं लगा है जल्दी निकाल अमें लेट हो रहा है सुन तेरे पैसे कहीं नहीं जा रहे शाम को आके बागी के चिल्दर यहीं से ले जाना इन चोर उचक्कों से तो भगवानी बचाए अरे बॉबी इधर आ हाँ क्या हो आउंटी अरे इधर आएगा तब बताऊंगी ना ऐसे आँख फार फार के क्या देख रहा है लेली को भूल गया याद ने इमली तोड़ने के लिए पेट पे चड़ता था इसी के लिए तो भूल गया दिमाग को जंग लग गया है क्या बचपन में इसी से जगड़ा करके नाक में दम किया करता था बेटा तुझे पता है आज सुबह जब लेली बस से उत्री तो किसी गधे के बच्चे ने इसे डरा धमका के इसके पैसल उट लिए ए बताने इसको क्या हुआ था दही जम यही क्या मूं में अरे फुद्दू तु यहां कह है जो हो गया सो हो गया अब क्या करें मुझे क्या पता तो तुझाय की बहन है और इसके बारे में किसी को बता तो तो तुझे लिए अच्छा नहीं होगा क्या करेगा फिर से डराएगा मुझे बड़ी अम्मा इए बात का बवाल मत बना जिसने मेरे पैसे चीने थे ना उसने कहा था शाम को वहीं आकर पैसे वापस दे देगा इसकी तो आज इसकी बहुती-बहुती नोट लूँगा मेरी बेती के पैसे चीनता है अंगल लेकिए ब उसे कौन पहचानेगा? क्या तुम उसे जानती हो? सही तु कह रही है? उसके बिना कैसे पहचानेगा? लेजा ना उसे. यहां क्यों ले आ है? यह तुम्हारा अड़्डा है? अब ओवरेक्टिंग क्यों कर रही है? पालतू का यहां आना जरूरी था क्या? क्यों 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 क्य पैसे वापस कर दिये, ठीक है ना, तेवरी पैसे का है, ये क्यों, ऐसे है एश कर, दीदी को लव लेटर भीजा, फिर मुझे धमकी दिया और पैसे ले लिये, तुई है ना, वो बावी, ये तो आप गड़े मुर्दे उखाडने लग गई है, येस, दीदी को कॉलेज में लव लेटर भेजा था, उसने रिजेक्ट कर दिया था, पढ़ाई करने की उम्र में, तुम ये सब करते भिर रहे थे, हाँ, क्या हुआ शर्मारी है, वो इतना भी बच्पन से बहुत ही शर्मीला है, यहां तक कि मुझसे आख मिला कर ठीक से बात भी नहीं करता, अच्छा एक बात बता, उसने क्या कहा, वो नाराज तो नहीं हुआ ना, ज्यादा नाटक मत कर समझी, जो पूछ रहे हूं सीधे-सीधे उसका जवाब दे, मैं बॉबी को य एक्जाम में बड़ा सा अंडा मिलता है, देख जादा बखवास मत कर, यह काम ठीक से नहीं करता है यह मार्टिन, अरे सूर्या भाई, नमस्ते, आई आई बैठिये, बैठिये ना भाई, यह भाई के लिए पलना, यह मैंने सुना है तुने उस दिन मेले में सूर्या के वो तब तक शांत रहेगा, जब तक यह एलेक्शन खतम नहीं हो जाता, फिर उसके बाद वो तेरी फिराक में जरूर आएगा, विने बोल रहा था एक बार सूर्या से मिल ले, यह विने कौन है, चक्री का भाई है न, कौन है यह विने, सुनो भाई, हम स्टूडिन्स के लि तो वो हमारा भाई कैसे रहा, हा, इसलिए हमें तो मती समझाईए, ठीक है, बेस्ट अफ लक्ट, तो थोड़ा समलगे रह न और आपको भी बेस्ट अफम लख, और हां, वो जो नया युणियन बना रहा उसके लिए भी बेस्ट अफल अफम्ण कना बाई, समलगे रह न बा में लड़के वाले आती होंगे रुप जाना हां आ रही हूं ए बॉबी जैया से जिसकी शादी होने वाली है उसकी चिंदी की बहुत बड़ी फैक्टरी है शादी के बाद जैया भी चिंदी चोर न बढ़ी चिंदी की नहीं कपड़े की आपना काम कर बड़ी आई मुझे अब पानी भी नहीं है मैं लेकर आती हूं बॉबी कैसी लग रही हूं साक्षात लक्षमी लग रही है है ना अले काओ भाग्यवान मैं आती हूं आ गए चलो नमस्ते नहीं आई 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 बढ़ी लड़का कैसे दिखता है उंट जैसा है तुम्हारा नाम क्या है बिटी जया पुत्पे गई है जी जाजी है आंसम है अले आप लोग तो कुछ खाई नहीं लें आप शर्माइए मत खाई है आप लीजी बढ़ी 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 दीदी के लिए अभी भी क्या बोलते हो देर नहीं हुए जब से तु आये तब से ओवर एक्टिंग ही कर रही है बगया से चोटी दादा जी के रूम में केंडल लगा दे ठीक है माँ बाबी अंटी के यहां से इसे पिस्वां के लिए मैंनी जारा आप जाए मैंनी चारा सुन रमेशने मिलके में ला चुप-चाप जा देख तू अब बहाने मत बना हां मेरे घर में पहली शादी और तू नाटक कर रही है मैं तेरी एक भी बात नहीं सुनने वाली हूं चल अब फटा-फट पैकिंग कर और सीधी आजा इधर यह क्या कितनी देर कर दी पीस के लाती हूं बैट पीस लीजेग कीट कीकीट जू तक तरी कीट जू तक तरी किट तक तरी बोबी अधर अधर आधर शादी की बात करने आया हो भूमें तक म सप्धाफ हर्यूं बबब केशा पांश किव अब तक मथल गिनला नहीं अंकल मुझे आपके पेट की चिंता आप मिल्ले पेट तप्तितो है अ नजल लगाला है अरे बॉब इधर आना बैट बैट ये सेपकारट देगा डिनर हो गया हाई बॉबी कब आई ए लिली जानती है बच्पन में ये हम सब को महन्दी लगाया करता था बॉबी तुझे याद है महन्दी लगानी भी आती है तुम्हें लिली इसे कम मत समझना ये बहुत टालेंड़ है लड़कियों को लेटर्स भी लिखता था ओ ऐसा क्या और उसके अलावा बहुत अच्छी कहानी भी लिखता है तुम्हें सुनाता था क्या सॉरी ए बॉबी कोई नई कहानी लिखी है क्या हरे सुना ना लिली को कहानिया पसंद है प्लीज बॉबी प्लीज चांद की चांदने भी फीकी पड़ सकती है खिलता हुआ फोल भी मुर्जा सकता है लेकिन हम दोनों की ये गहरी दोस्ती आखरी सांस तक कभी नहीं मुर्जाएगी मौत तो बस एक बहाना है जिंदिगे को हमेशा आना और जाना है चाहे हमारा बच्पन कभी वापस ना लोटे पर हमारा प्यार हमेशा रहेगा अपना मूँ बंकत अच्छा लिखाता बॉबी तुमें अंकल इतना मत हसी है बैल्ट खुलगे तो लूंगे खिसक जाएगी बॉबी रुको बॉबी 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 कहानी बहुत अच्छी थी सच कहे रहे हूं डियर कॉम्रेट चाद की चान्नी भी पीगी पड़ सकती है बहुत अच्छा है बहुत अच्छा है एक दिन अवाट ज़रूर मिलेगा कॉम्रेट मा के नहीं सूरियम कॉम्रेट का क्या मतलब सरनेम है क्या अरे नहीं कॉलेज की टाइम पर दादाजी सब की हड़िया तोड़ा करते थे शायद इसलिए उनका नाम कॉम्रेट पढ़ गया जब से मैंने इस घर में कदम रखा ना कॉलनी के एक ही कॉम्रेड है बॉबी के दादा जी अगर तुम्हें इसका सही जवाब चाहिए तो उपर जाओ दादाजी तुम्हें बता देंगे यह एक बहुत बड़ा सीक्रेट है बताए ना दादा जी जब कोई अपने अधिकारों के लिए लड़ता है उसे बड़ी हिम्मत से काम लेना होता है हो सकता है उसे बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़े उस वक्त जो होसला बढ़ाता है और मंजिल पाने में उसकी मदद करे उस इंसान को कहते हैं कॉम्रेट और जो यह प्लास्टिक बोल नहीं है आट टेनिस बॉल है बहुत जोर से लगता है ऐसा क्या बड़ी अम्मा वो भी कहलेंगी अ मॉटन क्रिकर खेलना है तुझे रूल्स जानती है कि सामने बॉल गई तो चौका इधर देवार पर दो रन विकेट्स पे बॉल लग गई तो आउट ओके बॉल बाहर गई तो आउट तो बाहर मत मानना वहां खड़ियो जाए फिल्डिंगर ने पीछे रहे ना और कैच्प अब देख मेरा कमाल है थोड़ा इस तरफल आप तो जादा थो अन्याजल साल पख़र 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 आजया कि आजया कि अच्छा पार चट्न Hilma हाई लीली यार यह पनुमती फिर से आगई हाई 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 हम ही जीतने वाले तो तुम्हारा पैसा लॉटा देंगे यानिकी का शुरू थी कल आराम से घर पर आजाती ना देखना बॉबी चक्का मारेगा जाया के शादी का काट देखने जा रहे थे लेकिन यह मुझे यहां ले आए कह रहे थे इसे क्रिकेट केला है यहां पर पागल है क्या अगर बॉल लगे तो नानी याद आजाएगी हम लोग खर पर खेलेंगे ठीक है तो यहां पर बैट के देख बैट बैट के देख बैट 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 के लिदेना भाईया सिर्फ एक बार मार्टन स्कोर गया हुआ रहे आटरा चाहिए छे बॉल पर आप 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 को लिव讲त कायो बारता है अब हो पाषिस को फिर मैंच खतम हो गया ऑघए इसक्राम महीं नायोगरी विरि यह न यह दुझ कोई-ऑंप आप Stephen करें अगर प्रॉब्लम नहीं है तो मैं खेलती हूं न यह खेलेगी लिली यह लड़कों का मैच है हमने 5000 की शर्त लगा रखी है बॉबी मुझे खेलना आता है लिली मैंने कहाना नहीं एक किविश को बाहर लेकर जा रहे चल आम लोग बाद में बात करते हैं तुम्हें बता कॉन आट शर्षक्रण करेगा यह बाइ लड़के खिला चाहा नदकी को अपने प्रक नहीं पड़ता है और जब लड़की बोल रहे है तो खेलने देना यह लड़की हो के क्यों खेलेगी बहुत आग यह लड़की खेलेगी और तो आर यह आंशी खेलेगी अमानी से डर लग रह बाच से बॉल लगे ना लगे तू सिंगल जरू लेना, स्ट्राइक मत देना उसे, okay? बॉल को बस टच करना है, okay? ठीक याय यार, अब लड़की को खिलाना पट रहा है अरे माल पसम, लिली ने 6 बार दिया ठीक चप आथ है गड़्चॉट लिली इसने सच में सुछपाया, खेली लती है जली हुएब आप तो, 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 तो लिली हुएब गड़्चॉट दिए बात। येह येुश। बाग याइ इस वाओ। येलै येल्झ येलो ये येलो थांक्यू थंड तो थेखने लुपत लोगाया थे तुम कृकेट खेलागा स्टेट प्लेयर ए इसमें इतना चौ कने वाली क्या बात है हम तो गली में ही खेल के खुद को तीसमार गाँ समझते हैं अब तुमने का लेसे ले सकता हूं क्या हं अगर तुम बुराना मानना हो तो हमारे टीम की कैप्टेन बन जाओ ना तुम रहोगी तो यह हमेशा भरी रह पोन देना, लेड़ी है, बाबी, आना, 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 ठीक है, चलो बाइ, बाइ, लेली, बाइ, यहाँ क्या कर रहा है, यहाँ क्या कर रहा है, आजकल तेरी हरकते अजीब हो गई है, चल, अरे, देख के चल, क्या कर रहा है, हाई, लिली, हाई, आओ ला, चाई लोगी, हाँ, थोड़ी सी, चाई बिस्कुट का ना मज़ा या लगे, हाँ, भरे अंकल को बहुत पसंद है, वो तो चाई बिस्कुट भिको कर खाते हैं, बॉबी, मैंने सुना तुम गिटार बजाते हो, कहानिया, गिटार, क्या बात है, दिन भार प्रैक्टिस चलती रहती है, कभी-कभी तो हम ग्राउंड पर ही सो जाते हैं, झाली कहा तुम पर आर सकते हैं, कहाँ, अ जाते हैं, भर को छाते ही हैं, अ आर, जा एस उुम कर बार का रहता हैं का खाते हैं, क्वड़ घजे टो हे हाँ, झाली मुम कि तो हूता हैं, वह। एंक्वा भ। ज़ने हाँ. मा ने ये मिठाई दिये शलता हूं हुआ हुआ है नहीं है अब कि छोटी मा तो जो बिला रही है जा इस है अब लिली क्या है कि रात को एक पाटी है मैं चीतने की खुशी में सबाएंगे तू भी आज़ा आ गया है इलेक्शन बेफिजूल इलेक्शन चंता का फिर से बनेगा पोपट इलेक्शन इलेक्शन आ गया है इलेक्शन चंता का फिर से बनेगा पोपट इलेक्शन आ गया है इलेक्शन चंता का फिर से बनेगा पोपट इलेक्शन चंता का फिर से बनेगा पोपट इलेक्श जंता काफिर से बंदे का ओपत! अरे ये लोग बंदी में पहली बारा है यर तो गुछ तड़कता भड़कता सुनाऊ है जिसे सुनके मन डिंकड़ाँ होने लगी जिक-चिक-चुक-चुक-चुक जबली, फिरो, जब खुड़ा मार्टिन के लिए मेरे म सी गान बनाऊ है उसकी वो थूर पे मैं अभ़ोगर बनाऊ है यारो के हम यारी और यार कॉम्रेड Grow भॉबी विनी मिलने आया है वो कह रहा है कि उसे कुछ बात करनी है तुरुच्जा मेरे आके बात करता हूं अरे विनाई तो इधर क्यों खड़ा है अंदर आना वी किदर है वो इलेक्शन रेली में क्यों नहीं आये रहे यार वो स्टूडेंट इशू नहीं था और हम पॉलिटिक्स मेटर में ज्यादा पड़ते नहीं है इसलिए बॉबी कह रहा था वो हम लोगों को नहीं चानता उस हां अपने आपको बहुत बड़ा लीडर समझता है हम लोग तेरी रेली में क्यों है हम तेरे गुलाम है क्या हम लोग स्टूडेंट के लिए रेली करते किसी पॉलिटिकल पार्टी के लिए नहीं स्टूडेंट को अब तक जॉब नोटिफिकेशन भी नहीं मिला है बिचार पर हमारा भरोसा ओड़िया है यहां आकर बकवास मत कर जा अपना काम कर अवकात से बाहर बात मत कर क्या समस्ता रे खुद को उस दिन सूरिया के भाई को क्यो मारा वो इस्टूडेंट मैटर था उसके साथ जो कुछ हुआ वो खुद इसके लिए सिम्मेदार है उसने जाके का मैटर फिर वो स्ट्राइक वो चलो आजाद मेदाने यह सब नाट अगया क्यों तो सीधा सीधा बात करना मैं कब तक सुदूद मन कि यहां पर चिलाता रहूंगा पॉलिटिक्स में जाके वहीं पे सेटल हो जाओंगा ने पॉलिटिक्स तुझे सूट करते तू वहीं पे पॉलिट अपड़ा कर रहे हैं अलोड चोड़ बाभी बसकर यार चोड़ यार और अज का दिन बहुत महेंगा पड़ेगो तुझे चलो रहे चल बाभी आज़ा क्या हुआ इतनी चुप-चप क्यों बैठी है कल की बात से नाराज हो कल जब मैने तुम्हें देखा मुझे विनोद किया ता कई यह विनोद को होन है हँ मैरा भाई है ओ, अरे भाई था तो उसको लेकर आना था ना उससे भी मिल ले ता म वो दिल्ली उनिवर्सिटी में प्रोटेस कर रहा था उसी प्रोटेस में उसकी मोथ हो गए मेरी आखों के सामने बाबी लडाई हमें सिर्फ खुद से लड़नी चाहिए बाहरी लडाई एक ना एक दिन हमारा बहुत बड़ा नुकसान कर सकती है ये लडाई, जगड़ा ये सब मेरे भाई को वापस नहीं लोटा सकते इससे जो तकलीफ होती है न ये सिर्फ मैं ही जानती हूँ मैं उसे मिस करती हूँ बहुत अकेला मैसूस करती हूँ ए लिली मैं चाहता हूँ मैं तरे घार आगे तेरे पेरेंट से शादी की बात करूँ ट्रेन आ गई है, सिग्रेट फेग दो मा अरे लिली कैसी हो बेटा? चीक हूँ लाइ अंकल मैं लेता हूँ हाई डाट हाई बेटा बाभी मैं चीक तो हो बहुत अच्छा हूँ आजो बेटा अंटी, ये बैग भी मुझे दे दिदी तैयारिया कैसी चल रहे है? कैसे बाभी, सब ठीक है ना? मैं अच्छा हूँ हमें देखे सब बहुत खुश होंगे आज आजए नवस्ते बाभी साब, कैसे हैं? अरे ये क्या हूँ? कैसे हो दीदी, चीक है ना? कैसे हो, सब ठीक है ना? पूटी किसमत तो बताईए कैसी लगे आपको बहुत अच्छी वही तो मैं जानती हूँ आपको पिंक बहुत पसंद है ये लीजिए लो इसे भी बीज़ दो अरी कुसुम आओना बिटा बहुत दिनों बाद ये सब देख रही हूँ कितना सुन्दर लग रहा है अब सरह यह लोको मैं आती हूँ देखो हाँ बस बहुत है इतना काफी है ना मैं जला आता हूँ नहीं नहीं मुझे नहीं चाहिए आपके लिए है वाह क्या बात है ये चलना है यलना अरे अरे इसे साइट में रखे ऐसे लगाना है अरे अरे यह बाती सब देतो और मैं पापड देती हूँ अ एक और दूना इसे लगाना अरे सुनो एक और दोना मुझे रखे अरे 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 और अरे अरे उपर बंदोबस किया लए बाई अरे यह बूरा बहुत तकर देगा तुर भूर अरे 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 हरी दी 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 चलो आपने बहुत टाइम से डांस नहीं किया चलो सब साथ में डांस करेंगे बहुत मजाएगा चलो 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 बाग चलो हाँ हाँ मैं लेकर आँ आँटी हमने अभी के लिए योगेशी घर को दूले का घर बना दिया है वो डिरेक्ली वहीं आजाए बहुत अचम जाजाए खुष्छे अरे क्या हुआ आयो दादाची समालके समालके अरे को पात ना अरे इधर दे ना आँटी यह एरिया गैस के लिए और उस तरफ हमने दिनर के लिए रखाए स्वस्तिना पूशा विश्यो वेदाह स्वस्तिना ख्षरयो अरिष्चने मिह स्वस्तिनो वरिहस पतिरदातू वर्वधू अपने हाथ आगे करें मंगलम भगवान विश्णू मंगलम गरुण द्वजा मंगलम पुण्डरी काक्षाय मंगलाय तनो हरी ए बोभी लिली को देखना पानो शशी भूभी तुनो बुदाच्या अब अपने पुल देवता को प्रणाम कीजिए मुझे एक और कलर्श की आवर्शक दाए पुलिजी बहीं रखा है नहीं यहां तो नहीं है विटाम जसी देख शेग्रमक वाली जी ए लिली जाके अंदर से कलर्श लेकिया सफेध है मिट्डी का जाओके और क्या चाहिए लिली बॉबी मिट्डी का कलर्श दिखा क्या कहीं वाइट कलर का है ढूंडोना प्लीज लिली हां क्या हुआ बहुत खुपसूरत लग रही है थैंक्स मिला क्या हां थैंक्स चलो बॉबी प्लीज लिली बॉबी प्लीज लव यू बॉबी यह अचानक से क्या लव दस दिन में ऐसा क्या हो गया कि अचानक से प्यार हो गया हम ऐसे ही ठीक है न देखो जैसे तुम दीदी को पसंद करते थे यह भी उसी तरह का अट्रैक्शन हो सकता है अरे यार प्लीज यहां से जाने के बाद हमारी लाइफ अलग होगी हमारी सोच अलग होगी हमारी जर्नी अलग होगी समझते क्यों नहीं मैं बदल जाओंगी और तुम भी बदल जाओगे और दो दिन में भूल जाओगे तुम मुझे लिली तुमने मुझे अब तक बहुत अच्छी यादे दी हैं बावी सिर्फ इसे छोड़के लिस बरेडियं भरबोदेवस्य दीमहीदी, ओधोडा प्रचोदे आपरी अंगलम दरवानेशू, अंगलम दरवात्वजा, अंगलम दो दिरूकाच्य मंत्राय दम्री दिंगे अंत करते लोगी, अंगलम मूर्णी में असमुलमी मिल सकती है क्यात मैंकल सब्सकेट filter खाना, अज हमारा हुआ, आप यापरना कादर शींकली से नियान मत्राइड़, गारा सद्थाद्टी है कि धन्धिया की अए, आपट ज्यान खीकर है, अओ, आप ज़िए क्यादार फिल् बाई एई सिलेंडर खत्म हो गया जा जा कि आंटी के घर से लेया कि आंटी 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 कि आंट बॉबी लिली यहां बस चार दिन के लिए आई थी और चार दिन में ही तुझे उससे प्यार हो गया बॉबी तु यह सब छोड़ और एक्जैम में कॉंसेंट्रेट कर खड़े हूं गेट आपाई सेड जेट कहां पर रखी हैं मेरे पस जेट नहीं है सर प्लीज चेक एंट्रेट कर रहे हैं में पस जेट नहीं है क्यों ही रिटेट कर रहे हैं पोज़े आई सेट टेक आफ यह शूस उब को ड्याब कि बोग्हिं है उस्की बातों से स्यादा मुझे यह बात प्रेशाम करती है कि मैं उस्सें जवाब नहीं देपाया उसने कहां मही राहें चुदा हैं तर उसने कभी ये नहीं खा कि वो मुझे पसंद नहीं करती पारी चोड़ी के बारे दो चाय दे यार जी लगता है बादल का किसीने शेट कर दी है आरिश रुकी नहीं रही है अगर ऐसी रहा तो बार आ जाएगी है एलिव इलिव अगर इस तरह के अच्छे शॉट मारेंगे ना तो ज़रूर नैशनले तक पहुंच जाएगे बाई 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 बॉबी तुम यहाँ कैसे बाई कसे आये हो इतनी दूर अधिया तो अपने आपको हां तू इतनी भी सुन्दर नहीं है जितनी जाया है, वो तो कमाल की डांसर है, खुबसूरत लंबे बाल है उसके, और तू खुद को दिख तेरे जाडू जैसे बाल है, जाने से पहले एक बार भी पलट के नहीं देखा तूने मुझे, इतना घुरूर, तुझे मेरे ऐसा प्यार करने वाला कभी नहीं मिल सकता, समझी, मेरे लिए, मेरे लिए मेरी लाइफ का पहला प्यार, तू है, वो तरी दोस्त हैं क्या, रुबीना और दिक्षा, रुबीना, हाँ, हाँ, हाई, बैटिंग करती हुए या बोलिंग, बोलर, कैसे बना लिए तुमने इस घमंडी को दो भाव यह नहीं देती है, बहुत बाते करती है, तुम्हारे बारे में, हाँ, क्या कहा, मतलब, जब से आई है, तब से तुम्हारे बारे में ही बाते करती है, सच क्या अरिया, अच्छा बताओ, तुम मेरे बारे में क्यों सोचते रहते हो, यह मुझे नहीं पता, तुम से ब तुम्हारे बारे में ही सोचती रहती हूँ, मैं ऐसी बिल्कुल नहीं थी, और याद है उस दिन जब तुम उन लोगों से लड़ रहे थे, मैं बहुत डर गई थी, शायद उसके पहले ही मैं तुम्हें पसंद करने लगी थी, तुम्हारी जगड़े ने उस दिन मुझे रोक बस इतनी सी बात तुम्हें रोक रही है, ये तो बहुत छोटी सी बात हो गए लेले, तुम्हें मुझसे डरने के जरौत नहीं है, मेरी वज़ा से तुम्हारी लाइफ में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, अपनी जोनी का एक हिस्सा मुझे भी बना लेले, आज से मैं अरे उस तरफ नहीं इस तरफ चलो आज ये रुकेगी अगर ये बैच चीतना है, तो अपना पेस्ट देना होगा, दुनिया को दिखा दो के हम क्या है कैसे हो तुम्हें तुम्हें तो ठीक ही हूँ हम अरे तुम्हें ये देखो यार तुम्हें तो बहुत मेढ़ल सी थी ये को रहा है तुम्हों औरे तो मजे है किसी विनोर के बार दा मैं बस पर यह बहुत सरार्ती थी आधा जुक्त आधे रहना है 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 तबूकर के लिए है तक हुआ है इसरी ख्रफ टीम साथ अजय है इस्टाम कर दो खाया थेलिए हैं और यह और सेचाई अनुचार है जैताया है तो बॉबी? हुए भॉबी है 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 थैंक्यू है हलो लिली सुरूना तुम अरहे हो या नहीं बैंगलोर से वापस आते ही जब से पहले तुम से मिलोंगी हो कि ब्लीज टों माइड हुए मरी रिली मिस्सी यू अगे वाइ ने ने ये फोन पे किस विस मुझे नहीं चलेगा लेकिन तुम्हारा मैच है तुम जाओ खेलो बेस्ट अफ लॉक टुक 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 ओके बाई कहां हो तुम कहां पोचोगे मैं कबसे वेड़ कर रहे हूं किदर हो हेलो तुमीना कर दो किम पे तो बिलकुल फोकुस नहीं कर पारे बस तुम्हारे बारे में सोचती रहती हूं जहाट जूटी, मुझ़ पर इलसाम लगा रही है, हुआ है, अरे सच में, हुआ हुआ है, कि ज़िन तुझे क्रिकेट से ज़ादा मुझसे प्यार हो जाएगा ना तुछ तुछ इन तरी लाइफ जाओ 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 जाओंगा, ऐसा कभी नहीं होगा, चलो चलते हैं चलो ना, तू पता नू जाना रहे हैं अरे तुम भी कैसे गए नई दूराओ इसे पहन लो चलो फिट हो जाएगा अब तो आजा हईएएभा चसा कर दो, अजय को बढई भुफ लिगा है यह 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 है यह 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 कर वा है यह है यह है यह यह है कर दो आउस्ट्रेलिया जाने के बाद मैं तुम सब को बहुत मिस करूंगी एक बात कहूं बबी लिली थोड़ी सेंसिटिव है तुम्हें पसंद करती है मुझे यकीन है तुम उसका ख्याल रखोगे देखना वो तुम सब को भूल जाएगी इतना ख्याल रखोंगा उसका तुने च किसमत बाला थू तुम्हे प्यार से के रहा है और तू देखिशूर नीचे उतर गाएगी उसके साथ हां बुलना क्या चल दिकल दिकल डिकल चल दिकल दिकल तिकल है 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 आए है है अधार ने मैं सब्सक्राइब अधार नचहां जारी थे अपने यहार के साथ हाँ कहा जारी थी अधार कि बला न lang अब जरूआ नहीं तो ट्रीओ को महा तुझाता है जपिरीके वार्वी के विटाए तो नी परिवगे पत पशोलंको भुखी खोलो खोलो गानिए परिवगे तो उल्यभ मंधो बभ्ब कर Mm .ается तुम लोग्माव सब्सजोगरे आँ निखले रहे 51 हाईilate! और भब लिकाल! और भब! किशो और डिकालग! निकाल एप वप जड़्ड़ वगाल! और खाउने, पाउने, त्सरापघ़ इसतराप! बाई डॉक्टर ने काया 48 गंटी से पहले कुछ भी कहना वश्कल है बाई मैंने पहले ही आपको बॉबी के गैंग के बारे में बताया था पर आप नहीं हमें एलेक्शन तक रुपने को कहा था अब देखिये क्या हो कि उन्होंने भाई का क्या हाल करती है बहुत के गाट उतार दो से जी भाई चल सर अरे सर काले के जाए बहुत बड़ा गुंटा है तू तूने किशोर को क्यों मारा बोल क्यों भड़ गया सर अब ही जबान रड़ा रहा तू बाल क्यों रहे हो सर आज बताता हूँ मैं कितना बड़ा गुंटा हूँ हो पर यह अर बार के बिज आए आसे उख दो सबनी आता है क्या यह जोड यह थो आइव तो यह जोड़ और मुझे मारा पीछ थे आप से आरए तो यह अब घुर अए नहीं में पचोंगें पर एप्छोंग ए थे जड़ ज़ ज़ चुल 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 चुब चुल äओ यआ। एकक्सक्यूज्मी एक्सक्यूज्मी अनीट यहां गरीट क्यों है मुझे क्यों बलाया क्या हूआ कैState महींतो!!! कुछ नहीं किया है कुछ नहीं किया है कि नहीं बार काउं समझ मनी आता क्या तुझा है भागो चलि भागो चलि भागो हाजगा भागो फ्घए याज क्यार प्यार क्यार अबद जजल ऑज को? भावी? ज़संगा जब होनो वाव!! थाल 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 वह पिलीज! बाबी... बाबी... बाबी!!! बाबी... बाबी !! प्लीज!! बाबी!!! घढ लेका बाहा जबिस्टा प्लिस्ट। वि पलुष। पलेख लेका बाहा म ο ह१। नश खम लेका में सते हैं कि अ कउने k心… collective ना आहे लेका तैने व्रेख। वि वि वेका बा मैं से सक ए porाड फितने ना भने आहर हो दो हुआ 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 है भुष रह सकता है मैंने जिंदिगी में इसा को खुश रखने का ठेका नहीं उठा रखा है हमेशा लगता है तुम्हें दुबारा नहीं देख पाऊंगी तुम्हें हमें ऐसे देख कर अच्छा लगता है क्या तुम्हारी मा पापा बेन दोस्स सब बार खड़ें तुम्हारे लिए और सब कितने दुखी है आगर क्यों हमने तुम्हारा क्या बिगा रहा है बॉबी किसने तुम्हें अग दिया बॉबी किसने तुम्हें तुम्हें इस तरह तकलीफ पहुंचा सको सब कुछ तुम्हारी मर्जी से होगा गया तुम्हारी प्रॉब्लम तुम्हारी पेन, तुम्हारा दुख सब मुझे लक्ट देने आ जाते हैं किसने जानने की कोशिश की कि उस दिन क्या हुआ सब मुझे ब्लेम करतेBS लिली, लिली मेरी बात सुनो रूकुँच ! पागल हो गए यह लीली तुम चलो आरे तु जाना तु जा तु बार जा जाना इतने दिन से सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है तुमने कहा तुम अवेश्या साथ रहोगे बाभी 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 तुम चलो यह किसी नहीं सुन्प, चलो बात तो अभी होगी, क्या तुम यह सब बंग करोगी, यह मुझे छोड़ दोगे, तुम्हें फैसला करना पड़ेगा, बाभी, मैं फिर चली जाओंगी, मैं तुम्हारे बिना कभी खुश नहीं रह पाओंगी, पर कम से कम मैं सुखुद से तुर आओगी, बाभी...like बाभी बाभी जाना उसके साथ, बाभि या खरनए, याए उस दिन मैंने उसे जाने के लिए हुए दिया और वो रोगी हुए चली गई, ऑर मुझे नहीं पता था, कि वो फिर कभी वापस नहीं आएगी मैंने उससे कई बार बात करने की कोशिश की उससे मिलना भी चाहा पर वो नहीं मिलना चाहती थी अब मैं उसे कैसे बताओं कि वो मेरी सांस उने बस चुकी है उसका आना मेरी सिंदेगी में एक नया आगास था और उसका जाना मेरे वजूद की मौत, ये मेरे खुश नसीबी थी कि तुम मेरे लाइफ में आई लिले, अच्छा बताओ, तुम मेरे बारे में क्यों सोचते रहते हो, बाई, अब से मेरे जिंदगी बहुत अलग होगी, क्योंकि उसमें तुम नहीं होगी, अब मैं जब चाह कर सकता, जो भी नहीं सकता, पताने में तुम्हारे बागे रह पाँगा या नहीं? लिली, तुम्हें लगता है मैं यह कर पाऊंगा, मैं तुम्हें भुला सकता हूं क्या? हाँ, भुला सकता हूं हाँ, भुला सकता हूं तुझे देखे, तीन साल हो गए है बोल तु कब घर आएगा बेटा? तेरे दादाजी नहीं रहे, उनकी बरसी है, आप तो आजा दादाजी मरे नहीं है मा, वो अब भे मुझ में जिन्दा है कॉमरेड उसे कहते हैं, जो लोगों के हक के लिए लड़े, उनकी आजादी के लिए, उनकी खुशियों के लिए, लेकिन तुम उसकाबिल नहीं हो, उसके लिए कुर्बानिया देनी होती है मैदान में सबसे आगे रहना पड़ता है, इस चार दिवारी में तुम्हें कोई जवाब नहीं मिलेगा सारे बंधन तोड़ दो, जाओ, कहीं दूर चले जाओ, मैदान में कूट पड़ो जिस दिन तुम एक सचे कॉमरेट बन जाओगे, तुम्हें अपनी सभी बातों का जवाब बिल जाएगा हो सकता है मन्जिल बहुत दूर हो, लेकिन रास्ते अपने आप बनते जाएंगे कुद्रत कदम कदम पर तुम्हारा इंतहान लेगी, हिम्मत कभी मत हार ना आपने जो जो कहा सब सच था दादाजी, ये रास्ते, ये नदियां, ये हवाएं, ये मिद्धी, सभी मुझ से अपनी बाते करते हैं दो साल का समय, हजारों किलोमीडर का सफर, और अलग-अलगतर हाके लोग, एक जगा से दूसी जगा जाने में, जितने लोग, उतनी कहानिया, हर जगा, आपको कुछ नया सिखाती है प्रकृती के साजों से निकलती हुई हर आवाज, मुझे अंदर तक शांत करती जाती है मुझे अब समझ में आ गया है कि मैं क्या करना चाहता हूँ, मेरे सफर का यही तो मकसद है सन्नाटे में गुंचती हुई तरह तरह कि आवाजों को जब मैं सुनता हूँ, मेरे उदासी के पादल छटने लगते है मैं खुश नसीब हूँ, कि ये काम मैं कर पा रहा हूँ क्या बात है बॉबी, गाइस, सवरा बॉबी को देखो ऐसी रहा करो ना, हमेशा देवदास बने रहते हो, हीरो लग रहे हो, हीरो चेतनिय ही मेरा स्ली नाम है, और ये इंटरनेशनल अकेडमी और साउंड हीलिंग के सूड़न्स हैं पर हम इस प्रोजेक्ट पे साथ में काम कर रहे हैं, यहां क्या कर रहा है बॉबी, ए बॉबी, सुनो डॉक्टर ने हमें अपॉइन्मेंट दे दी है, कल हैदराबाद बुलाया है मिलने के लिए, मिस्टर हितेश, हेलो माम, हाई, हम दॉक्टर सुमिट से मिलने आएंगे, डॉक्टर अभी राउंड़ पे हैं, उन्हें थोड़ा टाइम लगेगा, अब वेट केज़े, एफिल्टी माम, केह रहे हैं थोड़ा टाइम लगेगा, हां फिक्र की कोई बात नहीं, जस्ट अब ही उसमें खाना खाया हां, हां आप आराम करें, बॉबी, अबॉबी, यहा अरे बॉबी, तू यहां कैसे, तुझे देखे कितने साल हो गए, तू तो काफी बदल गया, पर तो वैसे की वैसे ही हो, अकेली आई हो यहां पर, अरे नहीं, शशांग भी आई है, अच्छा, आओ, आओ, हाई, आप लोग इंडिया का बाए, तो छे मेने हो गए, और तो अब या रहा है, थोड़ा बिजी था, आजा, इतने दिनों कहां गायब हो गया था, हम सब के याद नहीं आई, मा बता रही थी पूरे तीन साल के बाद घर गया था, अब मुझे से भी चुपाएगा, अरे बता ना, आप लोग कॉफी पीना चाहेंगे, यहां भी ले आता ह दूम लिली से मिलने नहीं आया हो, लिली यहां है, तुम्हें उसके बारे में कुछ नहीं पता, क्या हो से, लिली का रोड आकसिडेंट हुआ है, सेलेक्षन दे के दिन यह सब हुआ, उसकी वज़ए से वो नाशनल ढीम में सिलेक्ट नहीं हो पाई, वो यहीं साइक्याटर वोड में है, डॉक्टर का कहना है कि वो डिप्रेशन से जूँच रही है, क्या मैं एक बार उससे मिल सकता हूं, नो, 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 इट्स नॉट पॉसिबल, तुम जानती हो जया, मैं नहीं कर सकता, डॉक्टर प्लीज, मैं जानता हूं उसे, हम दोनों, जया, इन्हें समझाओ प्लीज, डॉक्टर, मिस्टर, तुम्हें जरा भी अंदाजा नहीं है, उसकी हालत क्या है, लेली की हालत इस वक्त बहुत ही ज्यादा नाजुक है, अंदर से, वो तूट चुकी है, उससे मिलना मतलब उसकी जान को खत्रे में डालना, इसलिए नहीं, मैं यहीं कहना चाहता नो, छोटी सी मुच आई है, बस नो प्राबलम, पर उनने बताना तो पड़ेगा ना, मैंने उनने पहले ही बता दिया है, डोंट वरी, ओके, तुम पहले बैस, आराम से, पैट जो चिता बदो, ठीक हो जाए, अंदर से, अंदर से, अंदर से, अंदर से, अंदर से, अंदर कर दो वहा है अंदर से, अंदर से अंदर से, अंदर से, अंदर से Çok ज़ksomारी, पहा है, अंदर नोंदर से, अंदर आर जो तूम झाल से, अंदर जोकिया। मुझे लगा था कि मैं तुम्हें लोगों के बीच किसी ग्राउन में क्रिकेट खेलते वे देखूंगा और तुम यहां पड़ी हुई हो अब तुम क्यों रो रही हो यह क्या है इन लोगों ने तुम्हें बांदा क्यों है आपने इसे बांद के क्यों रखा हुए अज़िए बांद के क्यों रखा हुए दॉक्त फेली अपका क्या लगता है? यह उसकी जिन्दगी का सवाल है इसे बाहर ले जाओ जया तुम तो जानते ही हो ना बॉबी उससे क्रिकिट कितना पसंद है उस हाथसे की वज़ा से उसका सपना तूट किया वाइक लेक रेडियो नहीं आपाँ है ठीक है लिली चलो अठाओ यहां से निकलते हैं लिली चलो अखेला चोड़ तो मुझे जाने दीजिए सब मेने कुछ निकिया है प्लीज लिली मैं उन पोगे श्ष्ष्ष्ष् पिर बीजानेशिए मने कुछ नहीं verder श्ष्ष्ष् ďव यहादाया मैं यहाँ से तुम्हे दूर लहाँ औ campaign ौकंए लिली हम यहाँ नहीं तूर लेचाओ यह यहल Venezuela चोकलेट, रख रख रहा है, यह तुम्हारे लिए है, मैं तुम्हारे लिकराएग, रख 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 हाँ मेरे इंजेक्शन ले दिया चल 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 जल्दी कर, अराम से, अराम से ए कोई पकड़े उसे, उसे का ले गया है, क्या बात है एक फिर्ट पहार्ट तो चाहे देना झाल ंजे चल और भोकलेक्शन यह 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 कि यह रह कर दो कर दो कर दो कर दो कि अपनी दवाई पी और मैं आपनी तुम बहुत पतल गयों कम से कम पहले से तो अच्छा हो ना या उससे भी ज्यादा बिगड़ गया हूँ अब तुम पहले वाले बॉबी नी रहे हाँ वो तो है हाई हाई है ऐसे रहने बहुत मज़ा है तुम्हारे होस्पिरल से तो अच्छा ही है हुआ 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 है है पे दिख कुझ है सुर॥ है है प्लबी रस्था ऑफटोच्छ है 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 वाल ऐस्ताव झांग शाश्ड़ भावरी है करता धा मार्यव डियमित फेना शब्लाज करूशन दोस्ट था striking कि गड़े तोस्ट क्रूशन कर पी घ्रिए हुआ है एक बार कॉल करके बता नहीं सकता था सिगनल ही नहीं आ रहा था कहीं अंदर जाओ सब इंतजार कर रहे हैं कैसी है खड़ा क्यों है अंदर जा लिली कहां चली गई थी यहीं थी दादी हाई अंकल अपने आपको समझता क्या है अगर मेरी बेटी को कुछ हो जाता तो निकरवा तुमारा अपनी शगर मत दिखाना इडिया इडिया उसने क्या बिगाड़ा है आपका बॉबी तुम जाओ प्ली की वज़े से आपकी बेटी ठीक हुई है और आप उसे पर चिला रहे हैं प्लीज आप अंदर जाएए अंटी क्या मैं आपका बात हमें युश कर सकता हूं बहुत देल से कंट्रॉल कर रहा हूं अंदर राइट में है अरे खाना कितना पतला हो गया है बस बहुत हो आउंटी ए बॉबी मेरे घुटनों में बहुत दर्द रहता है सब कहते हैं तु जादुगर है तुने लिली को ठीक किया ना मेरे घुटनों को भी ठीक कर दे बेटा ठीक है दादी माजी उसे खाने दीजिए बाद में बाद क लीजेगा जवन प्राश रख लिया ना पेटा टाइम टाइम पे खाना ओके चल अरे डॉक्तर कैसे हो अगर तुम फिर से हॉस्पिटल के आसपास दिखाई दिये मैं तुम्हारी टांगे तोड़ दूगा डॉक्तर सॉरी जो मैंने किया वो गलत था लेकिन अब वो नॉमल हो पर अंदर उसके बहुत दर्द है यह टेंप्रेरी डाइवर्जन है तुम्हारी वज़े से बॉबी जा क्यों रहो यहां रुक नहीं सकते डॉक्टर आ रहा है जब कभी तुम्हें जिंदगी में तकलीफ का एसास हो या तुम्हें अकेलापन में हैसूस हो या अगर तुम किसी को मिस कर रही हो तो इसे सुन लेना इसने में बहुत मदद की थी इसे ध्यान से रखना हो क्या समझ गए मुझे यह नहीं चाहिए मैं ठीक हूं बॉबी की ज़र्वत नहीं है नितेश यहीं बगल में रहता है मैं उसके पास रह लोंगा कब आओगे पता नहीं बाइब मुझे लगा था उससे फिर से नहीं मिल पाऊंगी पर वो मेरी सिंदगी में फिर से वापस आगया और तुछी क्या कर लगता है बाब लगता है वो पहले क्यों नहीं आया अच्छा हाप बीना दीदी कितनी मार्ड समझाया है फिर से काँच तोड़ दिया तुम लोग ने प्लीज दो न बाल, लोग एककाश तोर देते हैं कितना मेहँगा फ्रेम था आप बता कौन भरेगा इसके पैसे फिर नहीं आईगा ऐगा आयो अंती प्लीज जाने दो ना बाल, लोग लोग दो नॉ आ एक ही अरी फार ये कि ये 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 इन मुणना छलो कहां प्रैक्टिस करता है तु सेंट जॉन्स दीदी थैंक्यू दीदी क्या बात है सेस की बैंट झाल अरे तुम्हारे पास आ रहा था चलो गुमा के लिए कराता हूं तुम्हें पैठो पैट गई हाँ चलते यह प्रोजेक्ट हमारे लिए कितना इंपोर्टन है तुम जानती हो ना तुमने जो मैंसूस किया वह अगर थोड़ा दिस्क्राइब करोगी तो हमारी बहुत हो जाएगी हां कोई बात नहीं तुम जो चाहो वो बोल दूगी मैं आई स्क्रिप्ट देना जरा लिली ये स्क्रिप्ट मैंने लिखिए बैट की पढ़ लो लाइन्स को तोड़ा ड्रमाटिकली बोलना ठीक है ना तुम्हारी कहानी की किया है डियर गॉम्रेट चांड की चांडनी भी फीकिए बस बस जैसा तुम्हारा मन करें वैसे बोलना ठीक है ना है मेरा नाम लिली है एक्सिजन की वज़ेसे में महीनों तक डिप्रेशन में चली गई थी इसकी वज़ेसे मेरी माने अपनी दो चूडियां भी पेचती ब बोबी मैं खुछ से बोलती हूं तुम खुछ से बोल लोगी ना हाँ ठीक है फिर उसे साइड में रख दो ठीक है अक्शन है मेरा नाम लिली है मैं पिछले कुछ महीनों से डिप्रेशन की शिकार हूं साइकियार्टिक वॉर्ड मेडिकेशन कुछ भी मेरे काम नहीं आया प नहीं सकता इनकी साउंड वेव फ्रीकुंसी ट्रीटमेंट बहुत हेलफुल थी तो थैंक यू बॉबी एंड एवरीवन मुझे फिर से ठीक करने के लिए येस बहुत है बहुत ही अच्छा था तुम खुश हो ना खुश मतलब बहुत हो ने रिजेक्ट किया पहले क्योंकि तो टाइम पर तैयार हो जाना थीक है मैं आठ बजे तक रेडियो जाओंगा तुम लोग जा रहे हो जाना तो हो गई उन लोगों को डेमो जो दिखाना है तुम यह भी जाना होगा मुझे तो जाना ही पड़ेगा वरना यह लोग तो वहां चूडियां बेच कर आ जाएंग तुम अब घर वापस जाओ लेली और अपनी फैमली की सा थोड़ा टाम स्पेंट करो जल्दी तुम्हारी ट्रेनिंग शुरू हो जाएगी और यह सब चीजें तुम्हारा ध्यान भटकाती रहेंगे तुम्हारा काम तो हो गया ना बॉबी मैं चलती हूँ मैं तुम्हें फोन करता रहूं दाली ठीक है ना ध्यान रखना थ्यान रखना थेरे कुछ दोस्ता हैं कौन है पता नहीं कह रहे थे कि कॉम्राइट्स हैं सब्सक्री रखना रकम कहें से अन्येम की रहत्तने की Awesome के में से सब्सक्ता चाने करेंगे थेसरे रिक्षका नहीं कुछ हाँ में मिल्सद्धक मिल्सात्राइट्टुपर रिक्षक करें harus रूग द्या है। टो हो फूपके लाए गार यार यार इस रगुवय है यह दिनेश है यह मातेन है मेरे बच्छोन के दोस्त है मेरे शादी होने यह उने ने मेरी सादी तक मेरे साथ ही रहेगा तुम लोग कल्टी मारो टेरी शादी चोटी ने कितनी मार बोला तू आ रहा है तू आ रहा है तू तो ईद का चांद हो गया अरे मैं बताना चाहता था लेकिन बिजी था है यार लेले मिली थी वे उसे ने बताया तू यहाँ है अच्छा लेली ने बताया है हां उसे नहीं बताया था तुम लोग अभी साथ में हो यार ऐसा कुछ नहीं है को इंसिदेंटली हम लोग कहीं मिल गए हैं दरसल उसकी हालत ठीक नहीं है कि अब उसमें काफी सुधार है कि अगर कुछ दिन पहले तुम लोग उसे देखते न तो डर जाते हैं वो बहुत ज्यादा डिप्रेशन में चले गए थी बस एक बार वो किसी तरह क्रिकेट ग्राउंड पर प्राक्टिस करना शुरू कर दे तो फिर सब कुछ सेट हो जाएगा यार उसके बाद वो अपने रास्ते में अपने रास्ते कहां चले गयाता हम सबको छोड़कर अरे भाईया कैसी है तू मैं ठीक हूँ तू कैसा है पढ़ाई ठीक से कर रहे हैं हां मुआ को तंद नहीं बाबा तुम्हारे जाने के बाद यह घर घर नहीं रहा हम तो बस ऐसे ही जी रहे हैं तुम बता रहे थे किसी प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हो कैसा चल रहा है वो अच्छा चल रहा है पैसे ठीक ठाक बिलते हैं फिजूल खर्जी मत करना सेविंग भी करना ठीक है अपने फ्यूजर के लिए हो सकता है जब तक तुम लोट कर आओ तब तक वक्त बदा जुका हो शायद मैं ना रहूं पर मेरा यकीन मानो उस वक्त तुम पूरी तरह से बदा जुके होगे बावी हाई लिली तुम कब आई तुम अपने साथ नहीं लाओगे तो मैं खुद नहीं आ सकती अरे मुझे लगा कि तुम डिरेक्टली रगु की शादी के लिए आओगी वरना साथ में आ जाते यार बिना बताय क्यों चले आए साथ में आ जाते तो कुछ बिगर जाता क्य अरे तुम कब आए लिली देखिये ना अंटी बिना बताया आ गया तुम आज आओ मिलकर सबक सिखाएंगे इसे हाँ यह एसी लड़की है तुम आइधर मा मेरे वाले में चीनी कम डालना तुम्हें याद है उस दिन तेज बारश हुए थी हम दोनों भीग गए थे यह हम पूरी तरह भीग गए थे और चट से पानी टपक रहा था अच्छा है उस दिन की पर रिपेर करा दिया है काफी पुरानी जो हो गई थी वैसे तुम दोनों को अचानक उसकी आद कहां से आ गई अंदर आ जाओ बैटकर बात करेंग ठीक है जब यह तुम्हें हॉस्पिटल से ले गया था तो हमें बहुत कॉल आये हम तो घबरा गए थे उपर वाले का शुक्र है कि सब ठीक हो गया इसने तीन साल तक शकल नहीं दिखाई पर तुम्हारे साथ दो हफते रहा मेरी एक बात मानोगी बेटा इसे कहीं जाने मत ठीक है जैसे कि मैं रोप लूँगी क्या मतलब वह पहले जैसा नहीं रहा वो बदल गया उसका दिल करेगा तो ही वो रहेगा मैं उसे नहीं रोपांगी क्या यार तुम लोग तो मुझे भूली गाते है और कैसा है है यार अज़ केसा है सबर्सक्राइब करें इनसे मिल यहार इसे अब नो दुशमनी लिली इसे मिल अब नो सबसा करें अब जला था अब ड़ी बाद पर आगा अखर मकना बनी गया ना देखना भाणी का गुलाम बने गा यह चलो शादी हुई तो रगु की बगबग आधी तो हो गई अब मुझे तंग तो नहीं करेगा कम से कम थैंक यू अब अब रगु के बाद बकरा कौन बनने वोला है अब तो बॉबी बकरा बनेगा और लिली तुम कब कर रही हो कैनेडा से आ रहें कुछ लोग मुझे देखने अगले हफ्ते तो हो गया अब तू भी देखले इसका होनेवाला पती कैसा है लड़का अच्छा होना चाहिए वो भी तेरी तरह दीवानों के जैसे फोन बूत पर पागल पंती करें मार्टें सच बताओ तुम मेरे लिए रोए थे अब तू मत शुरू हो जाले लिए अरे बताओ ना रोए थे क्या हुआ पर अब तुम पहले से बहुत शांत हो गया हो अब तुम्हें देखती हूं तो मुझे बहुत खुशी होती है तुम्हारी जिंदगी तुम्हारे सपने तुम्हें पता है तुम्हें क्या चाहिए तुम्हारे अंदर का घुसा तो जैसे खत्मी हो गया मुझे ये बॉबी ज अब तुम सिर्फ अपनी ट्रेनिंग पे फोकस करो तब तो सब कुछ ठीक है ना मैचेस के लिए फिट होना है नाशनल खेलना है तुम कर लोगी तो हम सब के सब वहां स्टैंस पे खड़े हो के चीर लीडिंग किया करेंगे बॉपी क्रिकिट छोड़ दिया मैंने वो मेरा पास्ट है अब तुम्हारे फ्यूचर का क्या होगा मेरा फ्यूचर तुम हो बॉबी तुम जहाँ जाओगे मैं साथ जाना चाहती हूँ हम शादी करके हमेशा अच्छे से रहेंगे और मेरे पेरेंस की भी खुशी उसी में है जिसमें मेरी खुशी है लिली यह शादी बीच में कहां से आ गए क्रिकेट छोड़कर अब तुम मुझसे शादी करना चाहती है और तुम मुझे क्रिकेट से पहले तो नहीं जानती थी ना एक समय था जब तुम मुझसे ज्यादा क्रिकेट को पसंद करते थी याद है ना क्रिकेट के अलावा भी जिन्दगी में बहुत कुछ है मुझे बस तुम चाहिए बावी मैं खुश रहूंगी देखो लेली, तुम्हें मेरे लिए सैक्रिफाइस करने की जरूत नहीं है कितनी बार का है मैंने तुम्हें मेरे लिए अपनी जिन्दगी बदनने की जरूत नहीं है मैं हमेशा तुम्हारा सौपोर्ट बन के रहूँगा, तुम्हारा कॉमरेट बन के मैं तुम्हें अपने सपने पूरे करते देखना चाहता हूँ मैं तुम्हें स्टेडियम में खेलते हुए देखना चाहता हूँ लेले तुम्हें हो क्या क्या है बार-बार क्रिकेट, गोल यही सब बाते किया जा रहे हो एक बात बताओ क्या तुम मुझसे प्यार करते हो क्या तुम मुझसे शादी करोगे ये बात कैसे कह सकती है तुम नहीं क्या मतलब क्या तुमारे बात का शादी के बाद क्या तुम पहले कितना क्रिकट खेल पाओगी फिर से अपनी ट्रेनिंग शुरू कर पाओगी लेली लेली बॉबी क्रिकिट छोड़ दिया मैंने तुम्हारा काम तो हो गया ना बॉबी वो बाहर से खुश लगती है पर अंदर उसके बहुत दर्थ है ये टेंप्ररी डाइवर्जन है तुम्हारी वज़े से रुबीना इसलाम वालेक। वालेकम सलाम कैसी हो तुम रॉबीना तुम और यहां मैं यहाँ पर काम करती हूँ तुम यहाँ पर काम करती हो क्या हुआ क्या तुम्हें सब ठीक तो है ना बॉबी लिली कैसी है वो ठीक तो है ना हाँ हाँ वो ठीक है हम मिले भी है मुझे उससे मिले बहुत दिन हो गए है वो बहुत सेंसिटिव है उसका खयाल रखना तुम लिली कहती है उससे अभी क्रिकेट ने खेलना है और तुम यहाँ पर सिलाई का काम सीखने आती हो आखर यह हो क्या रहा है अरूबीना मुझे समझ में निया रहा है कोई मुझे साफ-साफ कुछ बताता क्यों नहीं है आखर बाद क्या अरूबीना ज'ींवी बत्यु जखर आखर है जब एं यहाल आखर पहर पहर है वह सुरे कियो क crisis कि हाज लीजी कि और एको पाज़ को सकते हैं मिस कर अपिसान का जब राव मिढ पिजिए और्फी तो रर शुक्रीजिए चछ्रशली CalmI घर जा का मिझे क्यों टेकिन हुए जिने हुए बर्टी सिर्व वैख सर्यू यहिए यहिए शच्छ जिलाइट वाच वाटरप्लिर यॉ आर आहिए लंबड शमें के बाद कुई अच्छा खिलाडी देख ने को मिला है नौ टल में सम्थिं अबाव़ यॉर्सिल्फ तुम्हारे पापा क्या करते हैं बैंक मैनेजर है, sir. ओ, मिडल क्लास फैमिली, और्फोडॉक्स काइंड, हाँ? जी. ओके. I will support you. थांक यू, sir. बिकॉस लिली, तुम हुनर और खुबसूरती की एक शांदार मिसाल हो. मैं अपनी टीम के लिए न जाने, कितने सालों से एक ऐसी ही खिलाडी की तलाश में था. तुम जैसे खिलाडी ढूनने के लिए, मैंने दिन रात एक कर दिये. लोग इंतजार कर रहे हैं मेरी नेक्स्ट अनाउंस्मेंट का, कि वो प्लेयर कौन होगा. और देखो, सामने तुम हो. मिस लिली जो की इंडियन नैशनल टीम के लिए खेलेगी. तो कैसा लगा सुनके, अच्छा है ना? जी सर. बट, बिफोर दाट हमें कुछ बेसिक फॉमालिटीज पूरी करनी होंगी. सिट, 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 सिट. अगर कोई तुम्हारी मदद करें तो तुम्हे भी उसकी मदद करनी जाहिए. So, basically, it is, hey, Shumi, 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 ये क्या होगा? प्रैक्टिस मेब. Oh, you, you, you should take care of yourself. No, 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 no. I was about to say it. Ha, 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 formality, no, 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 no. Will you sleep with me? Sir? What? What is the big deal? आजका तो ये बहुत नर्मल चीज है, Lili. और इसमें बुराई ही किया है? तुम मेरा ख्याल रखो, मैं तुम्हारा ख्याल रखूँगा। अच्छी तरह सोच के बताना, मैं इंतजार करूँगा। उस कमीनी से डर रही है। उसे पता भी है हम इस मुकाम पर कैसे पहुंचे है। इस कुट्टे को सबक सिखाना ही होगा। चल कि कम्प्लेंड कर एसोसियेशन में। नहीं, हम कम्प्लेंड नहीं कर सकते, रूबीना। तुससे डर रही है। अब तू कम्प्लेंड करेगी या मैं करूँ। हम बहुत डर गये थे, बॉबी। वो बार बार गिड़ गिड़ाई। कि क्रिकेट ही उसकी लाइफ है। पर वो नहीं माना। अज का मैंच जबरदस्था। अज का मैंच जबरदस्था। वेर इस लिले। अज का मैंच जबरदस्था। अज की जबरदस्था। कम्प्लेंड करेगी तू मैरी? कम्प्लेंड? मैंच जबरदस्था। इस इस अजबर एक जबर आएए। तू खुद को समझता क्या है। हमारी इज़त से खेलेगा? क्या कहा तूने? मैंने कम्प्लेंड की है तेरी। क्या करेगा तू? हाँ? छूकत प्लिट किये पाहर लुखो। मै एला डिसिब्लीन सिखाना सजरोंगी है, बजर होगी। धुरॉण वीवट इन में alay yak प्लिट के ते सिर्चॉप। स्विशने मेरि acronym ? मारियों उसे बीज मत्मारिये सभलीस सभीस अब जोटegने सभीस कितनी प्यार से समझाया था पर तिरी नहीं मानी तिरी समझ मे नहीं आया मझे इंकर कर दिया तोने अब देख कैसे मैं तेरा क्रिकेट करियर पर बाद करता हूं ओके? हुआ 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 हु एए रुक कहां जा रहा है तो लेके चल बता ऊपर बैच चल तो तो नमेंट का शेडियूल परी तो तो नमेंट का शेडियूल परी तो तो भुझ तो मज़े क्यों मारहें है तो नियुक्त कर दो तो पिरिकट के बारेश को इस दियूकुम कुम मोलस्करता है कि अएए ठॉक्टर इपना कुल्न निकर्रा है मेरे सार से एफ पिस द्रामा हो युह था है अए और क्या चाहते हो क्यों मार्रे ओ मुझाए क्रिकेट केल लडिको तेरे साथ सोन हो पड़ता है नहीं नहीं पुम्रेश को दोड़ाए में गुबएक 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 अपुबएक वो आएगी और क्रिकेट भी खेलेगी तू कौन होता है किसी का फ्यूचर डिसाइड करने वाला हाँ अब तेरा फ्यूचर वो लड़कियां डिसाइड करेंगी तुझी क्या लगता है तेरी कंप्लेंट करने के लिए फरिष्ट दू आना पड़ेगा तेरे लिए सर्फ लिली का भी है रोक के दिखां अब हम खड़े हैं उसके पीछे कामरेट्स कि बोबी बोबी क्या हुआ तुम्हें छोड़कर मुझी कहीं नीचाना चाहिए तलिली स्वार्य कोई बात दें एसे ने रोते ठीक है ना चलो मेरे साथ हैं अरे कहां लो वो भी आ गिया है चलो एक मिनट कोई हो तुम लोग आम यहां पर कंप्लेंट लिखाने आएं कैसी कंप्लेंट साउथ जोन क्रिकेट असोशेशन में लड़ाई हुई है चैर्मेन रमिश रावनें लीली नाम की लड़की को हराई हैं तुम् यह रुक फाइल लेके अंदर कहा जा रहा है ए कौन हो तुम लोग और बिना पूछ अंदर कैसे आगे साउथ जोन शेर्मेन रमिश राव को दस लोगों ने मिलके मारा और चेताब नहीं दिये सार हमें ऐसी कोई भी कंप्लेंट नहीं मिली है यह कहा रहा है कंप्लेंट नह किया है विमन क्रिकेटर्स को और वो कमीना सडक पखोले आम गूम रहा है सेक्शल हैस्मेंट एड वर्क प्लेस एक्ट सेक्शन 354 एं सेक्शन 376 के तहच जब तक आप से रस्ट नहीं करते हम लोग यह से नहीं चाहेंगे साइन कर लेली बॉबी इसकी कोई सरुवत नहीं प अंकल रुकिये रो मत बेटा सब ठीक हो जाएगा लिली में पाथ सुनो हाँ धटा छूना मत इसे क्या समझता है खुद को किसने पूछ के तू इसको यहां पर लेकर आया अंकल आप नहीं जानते क्या हुआ है लिली के नैशनल्स में ना सलेक्ट होने का कारण कोई शर्म नहीं आती आपकी बेटी की साथ किसी ने ऐसा सुलू क्यों आप चुपो लिली यह सब क्या है इससे बात मत करना हूं जब मैं आपकी बेटी को यहां से ले गया तो आपने मुझे थपड मारा मैं समझनी पा रहा हूं कि यही गुस्सा आप उस पर क्यों नहीं निकाल लोग बहुत इजदार घराने से हो इजद ज्यादा सुरूवी है बेटी की तकलीफ लिली चलो यहां से लिली यह लोग तुम्हारी जिंदगी मुझे बात करके रख देंगे मुझे बाभी से कुछ बात करें ठीक मैं बाहर बेट करता हूं लिली चितना रमेश राओ तुम मेरे हालात समझने की कोशिश तो करो कैसे समझा हूं मैं तुम्हारे मैचस देखने के लिए याद है और आप तुम यहां किसी लूजर की तरह प्यार और शादी की बात कर रही है मैंने सोचा तुम बदल गया हो पर तुम वैसे के वैसे ही हो बिल्कुल नहीं बदले लिली उनसे में बस कुस्सा था पर वो लड़ाई नहीं थी लेकिन अब यह असी लड़ाई है हम ऐसे हाथ पर हाथ धरें नहीं बैच सकते हैं उन्हें दिखा दू कि कॉम्रेट कर से नहीं दिखा दू कि चल रही है ए चल ए बोला न अब उस कंप्लेंट पर ध्यान देना सर हम पा रमेश रहो मेरे साथ सोना चाहते है पापा फैमली की इज़द बचाना चाहते हैं और तुम चाहते हो कि मैं लड़ू कभी किसी ने पूछा कि मैं क्या चाहती हूं मैं दूसरों के हिसाब से जिंदगी जी के ठक चुकी हूं मैं जोड़ती हूं प्लेज जिस लीव मी अलोर क्या चाहती हो तुम चाहती क्या हो तुम बुल जाओ मुझे उस आपमी को डाड को सोसाइटी को पर एक बात खुद सोचो एक बार खुद सोच के देखो के तुम क्या चाहती हो अपने हब के लिए लड़ना सीखो लिली, ऐसे काईरों की तरह कब तब भगती नहोंगी? वो लड़की को साथ लाया और कमप्लेन लिखके क्या तरी, तरी सिंदगी तो जंड होने वाली है, बैड मैन उसने मेरे आफिस में मचा ही बारा उसे पकड़ने की बजाए, मेरा ही मजाग उड़ा रहा है अबे तो मुझ पे क्या चिल्ला रहा है तू? लड़की को देखे अंदर का शैतान जाग जाता है ने तेरा? ये कोई जोटा मोटा केस नहीं है अगर लड़की ने उसकी बात मालनी और कंप्लेंड कर ली ना तो पतलून धिली हो जाएगी तरी बात करता है वो पिल्ला मेरी पतलून धिली करगा? ना तक नहीं चांता नहीं हो जाएगी कि मैं अगर वो जाएगी के लिए हाग कर दी? तेरा दिमाग खराब हो गया है क्या? लिली ये तेरी जिंदगी का सवाल है कैसे तुने? तुम सब लोग मिलकर मुझे पागल करतोगे बॉबी नहीं कुछ कहा क्या? बता मुझे वो अब भी बिल्कुल वैसा ही है वो बिल्कुल नहीं बदला मुझे तो भूल चुका है वो प्यार नहीं करता वो मुझसे मुझ पर बस दया आती है और मुझे यह नहीं पसंद मेरी जिंदगी बहतर बना के वो मुझ पर सिर्फ एहसान करना जाता है क्या मतलब? किसी और से शादी करके तुँ जिंदगी पर खुश रहेगी? तुने क्रिकेट भी छोड़ दिया क्या हुआ उन सपनों का? वो यह सब सिर्फ इसलिए कर रहा है ताकि तुम क्रिकेट खेल सको पापा को माना कर दे लिली लिली लिजी ना? हाँ हाँ लिजे लिली ने अपने हाथों से बनाये है बहुत शौक है उसे कुकिंग का लो बेटा बॉबी बाहर यह क्या नाटक चल रहा है तो तु शादी करके यहां से भाग जाना चाहती है अब क्या करने आयों? जाओ यहांसे यहीं रुक और लड़ मैं तेरे साथ हूँ मैं उसके खिलाफ कंप्लेट कर चुका हूँ बस कमीटी में यार उन्हें बता की सच क्या है हाँ? लिली अपने हग के लिए लड़ लिली मैं हमेशा तेरा साथ दूँगा देख सेरा खुद को देख यह कौन है? यह वो लिली नहीं यह जिसे में जानता था यह चोटी, फूल, साड़ी, मेकप यह डरी, सहमी लड़की खुद को इन सब चीजों के पीछे चिपाने की कोशिश कर रही है बस उस पुरानी लिली को बाहर निकालो, मैं तुम्हारे साथ हूँ तीन साल बात तुम मुझसे यह कहने आया हूँ इतना वक्त लग गया इतने दिनों तक कहां थे तुम वो लड़का जो बाहर बैठा है मेरे साथ अपना बविश्य देख रहा है उसने कहा वो चाहता है मुझे इन तीन सालों में जैसे तुमने मुझे बुला दिया वैसे मैं भी तुम्हें बुला दूँगी हां, क्या बात है तीन सालों में मैं तुम्हें कभी नहीं बुला सका लिली तुम जहां भी थी, जो भी कर रहे थी तुम्हार पल मेरे साथ थी ना जाने कहां कहां बटकता रहा पर तुम्हारी यादों से कभी पीछा नहीं चुड़ा सका बहुत अकेला फील करता था बेटा, परमामा के उपर विश्वास रखो, साब ठीक हो जाएगा कार दुम्हार पास, सत्रह हजार पांच सुब्यासी फीट हाइस्ट मोटरिबल रोड इन द वोल्ड जिसे भी देखता हमारी याद आती मिट्समर, इस करमी में अब तुम नाशनल टीम के लिए क्रिकेट खेल रही होगी हम अब श्याद कभी साथ ना खेल पाएं पर एक ना एक दिन जब तुम खेल रही होगे तब स्टेडियूम में दूर खड़ा मैं तुम्हें देख रहा होँगा ओके थैंक यू दिली, लड़के वालों को फोन आया था वो लोग शादी के लिए राजी हो गए कह रहे थे इसी महिने शादी का मुहरत निकलवा दो इसने मेरी बहुत मदद की थी अच्छानक से मुझे बहुत डर लग रहा है लेली चारूं तरफ को बंदेरा है दूर दूर तक इंसान का नौमो निशान नहीं है मौइनस छे टिगरी अगर मुझे कुछ हो गया तो मैं सर्फ एक बार दोर देखना जागा मुझे ये सब मेरी ही गलती है लेली काश उस दिन मैंने तुम्हारे बारे में सोचा होता काश तुम्हे कभी अपने से दूर ना किया होता पर तुम्हे अपने सीने से लगा लिया होता अजसे अजसे लगा कि अजसे लगा इशसा अजसे लगा इशसे बाथ क्योंचिप पर दो लिली, से हाइ बेटी लिली, ये ले जाके अंकल को दे दो ले लो आज मैं एक छोटी सी परीश से मिला वो बहुत क्यूट है तुम्हारी ही तरह वैसे ही शैतान, छोटी सी पूनी टेल जैसे कि तुम्हारी थी, वो पूरा दिन मेरे साथ खेलती रही, और स्कूल भी नहीं गई और पता है उसका नाम क्या है, लिली तुम्हें खुद से दूर किये आज, पूरे दो साल हो गए मुझे लगा था कि मैं तुम्हें भूल सकता हूँ और ये मेरी भूल थी अरे अगर ऐसी बात थी तो उसे पहले बताना चाहिए वो किसी की सुनेगा तब ना? छोपाएगा तो उसको कैसे पता चलेगा? एक बार उससे बात करके तो देख ले? पर आप देख सकते हैं कि किस तरह लिली का बॉइफरेंड बॉबी अपने दोस्तों के साथ रमेश राउब पर हमला कर रहा है रमेश राव इस समय हमारे साथ फोन लाइन पर मौझूद है सर आप पर एक महिला क्रिकेटर ने सेक्शुल हैरस्मेंट का केस पाइल किया है इस बारे में आप क्या कहेंगे ये सब टीम में जगे पाने के लिए चीप ट्रिक्स हैं मुझे लगा था वो अच्छी खिलाडी है बोर्डे भी उसे सपोर्ट किया पर फिर शी लॉस्ट हर फोकस उसके बाद वो किसी बी तरह से उपर आना चाहती थी आम सॉरी मुझे उससे ये उमीद नहीं थी सर सुनियत सेक्शुल हैरस्मेंट केस में आज हाइदरबाद वेलफेर असोसियेशन ने महिला क्रिकेटर के बचाव में प्रदर्शिक दिया हमें ऐसे लोगों के खिलाफ सब से सब कानून बनाना चाहिए और इन लोगों को जेल में डाल देना चाहिए हम इस वक्त मिस लिली के घर के सामने खड़े हैं सर वो हमारी कैप्टन रह चुकी है शीज दा बेस्ट प्लियर पर उसने जो रमी सर पे अलिगेशन लगाए वो ठीक नहीं था ये केस जितना आसान है उससे कहीं ज्यादा पेचीदा इस मामले में अब आगे क्या होगा ये जानने के लिए हमारे साथ जुड़े रहे ये लेली का चकर क्या है आपको तो सब कुछ पता ही है सर चैमेन के एलेक्शन में ऐसे पॉलिटिकल इश्यूज होई जाते हैं ये तुमारा हर्वा करनातक है बहुच हो गया सर यू लो मी वेरी वेल मैं ये सब कुछ सॉल्व कर दूँगा सर मैं तुमारे अपर कमेटी बिठा रहा हूँ जस्केट रड़ी फा दा सर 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 हलो हलो बीसी सी आये ने मिस्टर रमेश राओ और मिस लिली को नोटिस भेजा है उन्हें जल से जल सुनवाई के लिए कमेटी के सामने पेश होना होगा अगर वो कमेटी के सामने पेश नहीं होते है तो उन पे कठोर से कठोर खालवाई भी जा सकती है इन-हूस कमेटी में पेश होना है तुम्हे साइन कर देखा ना कितना सिंपल है भालतू का इतना ड्रामा तेरी तोप अपने आपको श्याना समझता है सडेगा जेल में ना तू बचेगा ना तेरी दो टके की गल्लफेंट दोनों जाएंगे बारा के भाव में क्यों फालतू में जिद करता है तेरे साथ तेरा दोस्त भी जाएगा चले साइन कर साइन कर तुझे गलत फैमी है के तू मुझे डरा लेगा मुझसे ज़्यादा तो तू डरा हुआ है साफ साफ देख रहा है तुझे डरा हुआ उठा रहे इसको विटा कुर्जी बे नेता साइन कर घूर क्या रहे आप यही सोच रहे हैं न कि एसीप हमारे घर चाई पे निकले क्यों आए तरसल आपको कुछ जरूरी बात बतानी थी आपको पता है बाहर आपकी बेटी के बारे में लोग क्या कह रहें कि आपकी बेटी बच्चलन है मुझे सुनके अच्छा नहीं लगा यह जो रमेश राओ है ना बहुत ही पहुचा हुआ है उसने कहा कि सारी गलती इसकी है अब आप इससे पूछे कि इन दोनके बीच में हुआ क्या अच्छा मैने सुना है कि आपने एक बेटा खो दिया है अब पूरी फैमली को शहिद करना है क्या है पंगा लिया है तो भारी तो पड़े गई वो जो तेरे बॉइफ्रेंड है ना जानती हो इस वक्त का है हमारे कबसे में बहुत भड़़डा रहा था उसके सारे पंग कतर दिये वो गुंडागर्दी का केस और भी कई केस सबको बाहर तो निकानना ही पड़ेगा न क्या करें करना पड़ता है अगर तू चाहती है कि वो जेल में ना सड़े तो तेरे लिए अच्छा यह होगा कि कल जाकर अपना स्टेट्मेंट बदल देना समझ गई आज डेली में PCCI की मिटिंग होने वाली है PCCI यह जानना चाहती है कि रमेश राव पर लगाएगा इलसाम सही है या गलत साउथ जोन ट्रिकेटर मिस लिली के केस ने पूरे देश में तहल का मचा दिया है और लोग इस बारे में जाने के लिए बेचैन है के बाद ही बोर्ट के मेंबर्स आगे का कूर्स ओफ आक्शन तेह कर पाएंगे अब से कुछी देर में PCCI कमीटी की मीटिंग शुरू होने वाली है मिस लिली और रमेश राव वहां पहुंच चुके है मीटिंग के बाद ही पता चल पाएगा कि मिस्टर रमेश राव दोशी है या नहीं तब तक आगे ये ख़बर जानने के लिए हमारे साथ बने रहिए लेडिज और जेंटलमेन गुड मॉर्निग मैं आप सबको बताना चाहूंगा कि ये कमिटी BCCI के तरफ से डरेक्ली अपॉइंट की गई है इस कमिटी का मकसद है साउथ जोन के चेर्मेन मिस्टर रमेश राव पर लगाए गए यौन उत्पिरन के आरोपों की जाच करना मैं भी बहुत दुखी और परेशान हूँ क्योंकि मेरे उपर ये जूटे इल्जाम लगाए गये हैं मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस केस को जल्दी निप्टाया जाए ये मेरे करियर का और सोसाइटी की नई जनरेशन का भी सवाल है बलकि मेरा तो ऐसा मानना है कि वी शुड़ प्ले इन हेल्दी आटमस्फिया मेस लेली नवेमर 2017 में आपने अचानक प्रैक्टिस पर आना छोड़ दिया इसका कारण बता सकती है लेली उन्हें बताओ क्या हुआ था बताओ बीटी इसका एक्सिडेंट हुआ था इन्हें बताओ लेली एक कमीने तु अपना मुवर तक तेसे पुछा करनों इसके पीछे अपना मगज खराब कर रहे है मेरी बात सुलिए ये जिया नहीं किल रहे है हम अभी तो इसका पैर ठीक है अभी क्यों नहीं किल रहे है बताओ मेरा एक्सिडेंट हो गया था सब साफ हो गया इट इस और रिकॉर्ड सर क्लियर ली तुम्हारे आज के डिसिजिजन पे ही तुम्हारा फ्यूचर डिपेंड करता है तो मिस लिली आपने 17 मार्च को मिस्टर रमेश राव के खिलाव पोलिस टेशन में एक कंप्लेंट डच करवाई थी क्या ये सही है सर इस बात में कोई सचाई नहीं है और अगर ये सच है तो इसने पहले कंप्लेंट क्यों नहीं की आज क्यों कर रही है सर लिली यहां तो काके दरो मत सब कुछ सच सच बता दो है स्टमेट अजना ये कमीना फिर से ये क्या हो रहा है सर ये आप सब के सामने इसे कंप्लेंट करने के लिए फोस कैसे कर सकता है सहर इस लड़की का तिमागी संतुलन खोचुका है डॉक्टर स्क भी यही कह रहा है सवरी रहा है We can't all red this kind of behavior in this room, he's just hitting me come on in the committee itself Poovadr इसे साबित होता है कि यह खदरनाक अबरादी है, यह किसी की भी जाल ले सकता है Mr. Bobby, मैं आपको वार्निंग दराओ, हम केस को डिसमिस करके Mr. Nao को क्लीन चिट देदेंगे ऐसे कैसे केस कर देंगे, sir Please be quiet, be quiet इसे हैरस किया, यह रेपिस्ट है, sir रेपिस्ट? यह मुझ पर सामचा रहा है, और मैं वस्टुप चाप गिवस ए मोमेंट, प्लीज Miss Lily, आप खुद बताईए, Mr. Ramesh Rav ने आपको हैरस किया था या नहीं Say yes or no No अगर यह उन्होंने कुछ नहीं किया तो आपने कम्प्लेंड क्यों की? अगर यह बात है तो हमें Bobby के खिलाफ केस फाइल करना होगा यह आप जानती है Sir, क्या आपकी डॉटर मेंटिली स्टेवल है? क्या उन्हें पता है कि वो क्या कह रही है? मैं नहीं जानता है यह लड़की कौन है अगिरी यह कहना क्या चाता है? पता नहीं और मैं जिसके लिए लड़ रहा था वो यह लड़की नहीं है अगर आप इसे नहीं जानते तो आपने कम्प्लेंड क्यों दर्ज की थी? मैं से नहीं जानता, Sir रमेश्रा और मेरे बीच में एक ज्यात्ती दुश्मनी है एक बार किसी वज़ा से मेरा और उसका जगड़ा हो गया था मुझे बहुत जल्दी गुस्सा आजाता है और गुस्से में मैंने उसका पर हाथ उठा दिया पर मेरा गुस्सा फिर भी शांत नहीं हुआ मैं उससे बदला लेना चाहता था इसलिए उसकी रेपुटेशन खराब करने के लिए मैंने उस पर सेक्शुल हरिस्मेंट का केस टाल दिया सर वैसे लड़ाई जगड़ा करना मेरी आदत है सर मैंने हर बार खुद को बदलने की कोशिश के लिए कि नहीं बदल सका ये मेरे पडोशी की दूर की रिशेदार है सर तीन साल पहले मैंने किसी शादी में इसे देखा था किसी ने बताया क्रिकट खेलती है इसलिए रमिष्ज रॉक फशानी के लिए मैंने इसका नाम ले लिया मैं नहीं जानता था कि ये इतना बड़ा इश्यू बन जाएगा इसका इस सबसे कुछ लेना देना नहीं है सर सारी गलती मेरी है बहुत बहुत सर सर मैं और मेरी पूरी फैमिलीज कंप्लेन वाजी का चकर में बहुत परिशान हुए है अब छोड़ दीजे मुझे नो मोर दिसकुशन प्लीज वी आर वेरी सॉरी हम समझ रहे हैं आप पर क्या बीत रही है प्लीज टेक यूर सीट मिस्टर बावी आपकी वज़े से एक लड़की का करिया और एक जेंटलमेन की रेपोटिशन खराब हुई है आपकी हरकते समाज के लिए खत्रा है यह माफी लाइक नहीं है मिस्टर श्रीकांथ प्लीज टेकिए में टो दे कस्टिडी सर मैंने तो पहले ही कहा था कि समाज में ऐसे दरिंदों की कोई जगा नहीं है यादाओ ले जाके फेग दे इसे जिल में प्लीज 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 पावी इसलिए बिटा, इसलिए उसे चोड़ दो Mr. Rameshra, प्लीज बैट जाएगे हम कमेटी की तरफ से आप से माफी मांगते हैं नो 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 प्लीज सर आप मुझसे माफी मत मांगिये I need an apology from her, sir मैं बताता हूँ, sir इस तरह की लड़कियां जिनके पास ना तो टैलेंट है ना ही फोकस है वो सब इसी तरह से स्पोर्ट्स में उपर आना चाहती है, sir इन लोगों की वज़े से जो अच्छे फ्लेज है वो भी कही कमीने, क्या बना तू, हाँ, क्या बना कितनी लड़कियों की सिंदगी गराब करना चाहता है, sir मैं इसे नहीं चुरूँगी तू कौन होता है, मुझे रोकने माला कर दिये वो पर आपिया पर अपिया लेप मिया लोग इसने मेरी जिंदगी बर्बात करती शुरू इसे उप्रिकित मेरी जिंदगी थी, sir मेरा सपना था इसका मिने ने उस सपने को कुछल दिया चुक्ना चूल कर दिया, sir कुछ बाते तो ऐसी है जो मैं अपने पेरेंस को नहीं बता सकती ये वाश्रूम में हमारे पीछे आता था और हमारे साथ बहुत गुद्धी अरकते करता था इसे कड़ी से कड़ी सजा दीजे, sir साउथ जोन क्रिकेट प्लेयर मिस्क लिली के साथ मिस्क लिली जैसी होनहार खिलारी को बौर्ड एक एसेट मानता है और उससे request करता है कि वो National Team selection की तयारी करे बौर्ड मिस्क लिली के friend Bobby को भी धन्यवाद देता है जिनोंने इस मामले को बौर्ड के सामने रखा बोर्ड ने ये फैसला लिया है कि सेलेक्टर रमेश राव को इस पत से डिस्मिस किया जाता है और उन्हें पुलिस कस्टेडी में भेजा जाता है विष्लिली एक सवाल है इतने दिनों तो आपने इस बात को चुपा कर क्यों रखा डर हर लड़की को ये डर होता है कि अगर वो कंपलें करेगी तो क्या होगा हर इनसान का कोई ना कोई सपना होता है और उस सपने को पूरा करने के लिए बहुत सारी परिशानियों को जहेलना पड़ता है उस समय हमें कोई सपोर्ट नहीं मिला और ना ही किसी ने हम पर ध्यान दिया, इसलिए हम डर गए पर हम जैसो की डर को हिमबत में बदलने के लिए एक खास इंसान की जरूरत होती है जो ने डर हो आसान भाशा में कहूं तो हर लड़की के जीवन में होना चाहिए एक कॉमरेट कॉमरेट कोई भी हो सकता है दोस्त हो सकता है भाई हो सकता है, माबाप हो सकते है मेरे जीवन में भी एक कॉमरेट है मैंने सिर्फ एक बार उसे कॉमरेट कहा और उसने हमेशा मेरा साथ दिया हर पल वो मेरे साथ रहा वो तूटकर भी उसने मुझे साहरा दिया अंत में उसने मुझे लड़ना सिखा ही दिया आज की ये जीत उसी की है मिस लिली इस वक्त आपका कॉमरेट कहा है अब दुबारा क्रिकिट खिलना कब शुरू करेंगी मिस लिली मिस लिली मिस लिली मैं इसे नहीं जानता हम तो बस एक दो बार मिले है क्या कह रहे थे तुम पढोसी की रिष्टेदार है रमीश राव को अरेस्ट कर लिया गया मैंने उसे मारा नोच डाला साले को सबने मुझे रोकने की कोशिश की बॉबी लेकिन मैंने मारा उसके चेहरे से तो हवाहिया उड़ गई थी पर मैंने सब को सच बताई दिया मैंने सब कुछ बता दिया तो तुम देखते मैंने क्या क्या मैं वही था मैंने देखा अपनी लिली को नहीं नहीं मुझे बिलकुल मत चूना क्या कह रहे थे हमारे रास्ते अलग ही जो दुबारा कभी नहीं मिल सकते टेक इट बैक इसे वापस लो नहीन तो मैं तुम्हें बहुत मारूँगी मैं बोल रही हूं मैं तुम्हें बहुत मारूँगी चलो वापस लो लेली वापस लेली ओके यह कहानी सर्फ लिली की नहीं है उन सारी लड़कियों की है जो ऐसे हालात से गुजरी है उन्होंने कभी न कभी इस तरह की सिच्वेशन का सामना किया है उन मेंसे कुछ तो उनका मुकाबला कर पाती है पर कुछ उन मेंसे बिना लड़े डर की वज़ा से हार मान लेती है और इसकी वज़ा से उनकी जिन्दगी तक बरबाद हो जाती है बड़े दुख की बात है हमेशा ये बात याद रखें ये हमारे बच्चों की खलती नहीं है लड़कियों की भी खलती नहीं है उन्हें इस बात से अकेले में डरा कर चुप मत कराए सफलता पाने के लिए मन से डर का निकलना बेहद जरूरी है आपको अपनों के लिए उनका कॉमरेड बनना होगा सबका खयाल रखे टीम डियर कॉमरेड